Citizenship Amendment Act. तो फाइनली दोस्तों, कल मोदी सरकार ने चुनाव से ठीक पहले CAA को लागू कर ही दिया। कल 11 मार्च को इसके रूल्स भी नोटिफाइड कर दिए गए हैं। चलिए जानते हैं कि क्या है ये रूल्स, किसे नागरिकता मिलेगी और किसे नहीं मिलेगी। 11 दिसंबर 2019 को ये एक्ट संसद में पास हुआ था, जिसके बाद पूरे देश में इसके खिलाफ प्रोटेस्ट हुआ था। कल CAA को मोदी सरकार ने लागू कर दिया है। ये कानून कहता है कि बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान जैसे पड़ोसी देशों से जो भाग के भारत में आए हैं और जो मुस्लिम नहीं हैं, उनको एक CAA की वेबसाइट पर अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा, जिसके बाद सरकार जांच करेगी और जांच के बाद उनको भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। इसकी कट ऑफ डेट है 31 दिसंबर 2014। मतलब ये है कि इसके बाद जो लोग भारत में आए हैं उनको नागरिकता नहीं मिलेगी। नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग नागरिकता देने या ना देने का अधिकार सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। आइए इसकी थोड़ी हिस्ट्री को याद करते हैं। Citizenship Amendment Act को पहली बार 2016 में लोकसभा में पेश किया गया और यहाँ से ये बिल पास हो गया था, लेकिन जब ये राज्यसभा में पेश किया गया तो ये राज्यसभा में अटक गया। दिसंबर 2019 में इसे दोबारा लोकसभा में पेश किया गया और इस बार लोकसभा और राज्यसभा दोनों में ये बिल पास हो गया और फिर 10 जनवरी 2020 को राष्ट्रपति की मंजूरी भी मिल गई, लेकिन फिर इतना प्रोटेस्ट हुआ कि सरकार को इसे होल्ड पे रखना पड़ा और अब तब से अब जाके ये लागू हुआ है। अब सवाल ये उठता है कि सरकार ने इसे चार साल तक होल्ड पे क्यों रखा? इसका सबसे पहला कारण ये है कि पूरे देश में, खासकर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में इसका ज़बरदस्त प्रोटेस्ट चालू हो गया था, खासकर असम और त्रिपुरा में, क्योंकि इसे संविधान के खिलाफ माना गया था। सुप्रीम कोर्ट में याचिकाएं भी लगाई गई थी और लोगों ने ये तर्क दिया कि इसमें मुस्लिम्स को शामिल क्यों नहीं किया गया, और इन्हीं सब में चार साल निकल गए। दूसरा सवाल ये उठता है कि जो मुस्लिम इस भारत में 2014 से पहले रह रहे हैं और अगर उनके पास कोई प्रूफ नहीं है तो क्या उन्हें भारत की नागरिकता मिलेगी? इस पर सरकार ने कोई क्लियर बात नहीं बोली है।
हमारे देश का आर्टिकल 14 ये बोलता है कि कोई भी किसी भी धर्म या जाति का हो, उसके साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए। अब ये आर्टिकल CAA इस आर्टिकल के बिल्कुल ऑपोजिट है। कारण लोग यही बताते हैं कि बहुत सारी मुस्लिम कंट्रीज़ हैं तो उनके पास पनाह लेने के लिए बहुत जगह है और जो बाकी धर्म के लोग हैं, उनकी बाकी देशों में इतनी मेजॉरिटी नहीं है। इसी वजह से CAA में मुस्लिम्स के अलावा बाकी धर्म को भारत की नागरिकता मिलेगी। बाकी कल ही ये एक्ट लागू हुआ है, कुछ समय के बाद ही हमें पता चलेगा कि इससे भारत का फ़ायदा हुआ है या नुकसान। धन्यवाद।